कि अधर यह मताई यह कपनासर ने कल बोलाता कि सबसे पहला टेर्रिस्ट हिंदू है और वहीं दुसरी तरह बीजेपी ने बोला उसकी जबान काट देनी चाहिए नहीं जो महात्मा गानी को मारा जिसने फादर आप नेशन जिसको मानते है उसको क्या बोलेंगे महात्मा बोलेंगे एराक्षास बोलेंगे उसको टर्ररिस्ट बोलेंगे या असेसन बोलेंगे जिसने महात्मा गानी के सीले में बूली चलाई जो कॉंस्पिरेटर है और फिर जो कपूर कमिशन में जिसके बारे में रोल प्रू होगा गोल कॉंस्पिरेटर तो क्या बोलेंग पुर को नहीं मालगा मैं आप इतना यह कह सकता हूं कि जिसने महात्मा गांजी के सीने में बोलियां मारी और जिनको सजा हुई और कपूर कमिशन में जिन पर कॉंस्परेसी का एंगल साबित वह वो तमाम के तमाम टर्रिस्ट हैं जो इसने बापू को मारा उनको टर्रिस्ट पूलेंगे तो क्या बोलेंगे उनको क्या पूल पिनाएंगे अभी बोल रहे साथ 1948 में वा तो अभी अभी इसको टर्रिस्ट है अरे वाग फादर ऑफ दे नेशन की एसासिनेशन को आप भूल जाएंगे क्या आप भूल जाएंगे तो इसका मतलब आप आपकी दिल महात्म सब्सक्राइब जो भी मारा जिन पर सजा हुई रेट फोर्ट के अंदर जिस पर केस चला वो तमाम के तमाम टेर्रिस हैं ये बात पीरियट ये उसमें कोई दोराएं नहीं है इनको आप कोई महात्मा नहीं बोल सकते जो गोली मारें को क्या बोलेगे बादरो नेशन को एले तो मोधी जी ये कहते हैं कि उन्होंने आइनस विराट को राजीव गादी ने कैसी की तरह यूज किया तो ये तक दिया जाता है कि इतने साल बात क्यों आपको यादा दे तो वो लॉजिक इसके लागू नहीं हूँपा गया कि देखिए आएनस विराट में तो वो उन्द है जिसने मोडी का इंटेव्यू लिया था जिसने आपके चनल लोग आप आम भी कहते है वो केनेडियं सितिजन भी तो फैस्यफ पर गया था यो क्या था वो धाता की आपगे इस newac lies though hu किनेडियन सिटुजन चला गया भाई अब बठाइए उस पर नहीं बोलें कुछ पूर्ट की बात कई सालों से हो रही है अब कल ही मुंता पेलर जी को इनका में बना आए गया है और एक महिला को जो के काटीजी लीडर है उनको 14 साथ की जेव और 16 देव की जेव ने में दिमां आप लिखा तो जेवल कुे नहीं बिजाया उनको में बिजया रह insult के जा रहें कि मौत के बाद किसी ने लिखा तो उनको क्या किया था इस यह नहीं कहनून बदना चाहिए और सुप्राइम कोर्ट में जब कही दिया है कि उनको मार्फी बैंकेया ये ह்ॉदैं कि लिगा उ गितना अब सीरियस या मावला होता जा सुछा जा रहा है। टे अल hopeful तो मम्मोडी साब को बादल नजरा रहा है lecture हापूर में उनको राडर नजर नहीं आया गुजरात में उनको बटवा नजर नहीं आता गुजरात में दलितों की जो शादी की बारा थी रोक कर उनको पीटा गया पर बारा गया किसी एक शादी दलित एक दूला अगर किसी मंदिर में गया तो मंदिर पर हमला हुआ तो हम ODG से ये कहना चाहरे हैं कि ये आपको जहां पर सेलेक्टिव नज़र आता है वहां रडार नज़र आता आपको पॉलिटिकल और जहां पर आपकी कमजोरी दीखती आपको बादल नज़र आता है और फिर जहां पर आपको फाइदा नजर आता हूँ बटवा नजर आता आपको फिर फॉलिटिक्स छोड़ दे वो बादल रेडार और बटवा की फॉलिटिक्स छोड़ दे वो एक्सपोज हो चुके है हापूर के बारे में मोडी जी को बोलना चाहिए उन्ही की सरकार है जो चीफ फिनिस्टर है जो कहता है कि मैं बजरंग बली का नाम लोंगा किसी और का नहीं लोंगा तो पर हापूर में बच्ची का नाम क्या है फिर वो जाए चीफ फिनिस्टर क्यों नहीं आता बच्ची के पास जिसने अपने आपको जला कर का कि अब तो मेरा कोई बलातकार न पेडरल फरंड के लिए बादल बिल्कुल साफ है केसी यार का पॉलिटिकल डेडर टार्गेट पर है और इंशालला जाला बराबर सब्सक्राइब होगी एक स्टार्ट उन्होंने लिया है यह उन लोगों के लिए जवाब है जो केसी यार के सुटूलर करदेशन्स को सवाल कर भार रहे तरह रहे वह जाकर किनरी विजयन से मिले वह जाकर कल डंके के सबस्वरेद मिजयर राउडर स्टारिन से मलाखाष की यह बराबर सही काम कर रहे है लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि वो कॉंग्रेस के महा गटवन्वन में आ जा रहा है। सब्सक्राइब करने वाले हैं वो ये कह रहे हैं कि दरसल ये फेडरल फ्रंट कुछ नहीं है ये महा गटवन्दिन की हवा निकालने के लिए मोधी के फॉक्स में किया गया है अब दिखिए ना ये जो जहीनियत के लोग हैं ये भूल जाते हैं कि तेलेंगाना में पीजेपी किस नहीं हरा है पान से एक हमेले हो गए सो इसम्बली सीट पर उनकी डिपॉजिट जब हो गई नमारा जब हो गई अब पारलेमेंट इलेक्शन की रतीज़े आएंगे तो उसमें बीजेपी कर एक हम्पी नहीं आएगा से कबरबाद से तो एक इस ने किया ये जो जहीनियत करना चाहिए और यखिनां रिजिनल पार्टीज के पास एक बढ़ा नंबर होगा और मैं अभी से नहीं पिछले कही महिनों से साल से कह रहा हूँ के बगार रिजिनल पार्टीज के कोई सरकार नहीं बना पाए को इसम्बर 7, 2007 मानिशांकर रायरा है और प्राइमिस्टर इस नहीं बना राटीज के र्नीचा के सीर नहीं नहीं ऒनरां के अौर्टीज तर्थी तर्वी नहीं वर्नीचान करने हाँ कर रह था रह थ tätä वह एफ़े इंप़ी औरी नहीं, wherever He goes he called names. Spirit Breaker, you know, He goes to Bengal, He says something. He goes to Odisha, He says something. He goes to Tamil Nadu, He has to say something. He came to Hyderabad, again He spoke. So my request for times now is, please don't make the Prime Minister. seem to be a very holy figure he should be open to political criticism yes, no one should cross the model mode of conduct language barrier and that is the case, but if anybody criticizes the prime minister the skies are not going to fall तो के सब वो गया तुछ प्रियानगा शर्मा को बेल बिल गई है आज सुप्रिम कोड ने फैसला दिया और सुप्रिम कोड ने उनसे कहा भी कि आप मम्ता बेजन जी से अपॉलजैस करिये उनसे माफी मांगे उनको करना चाहिए Sir talking about the terrorist is PRS looking forward for allies in North for example Mayr âgddi or Afghanistan for that project? You know one thing is for sure whether you know the regional parties would play a very very important role in the next government population and as things stand now BJP is definitely losing and they are not going to come the conflict वीडरी स कहल म стороны ताहिज ही कर दो कि और मिनिस्ट्री निना थे हीता ? युझेज चरह豆्ट पंदत्य प्रफरी, तेस्ट पर्फिश्म अवांत्य श्रुड़ निर्टिश प्रेमिनिस्टर व्रॉड है जा आपक Dasन Chemegenлов लोत लिली अच्छ शणेरी पाञा कि ग necessity हैी तो इंदिआ अप्रेंस आपको तो hon sा जिर्वना मनें आपका करेसं and when certain percentage of her body is burned, that when she says that at least now will not be raped, Will I request the honorable prime minister to react to it? Where is that? His slogan of Betye Bachav Betye Padaw, why isn't the prime minister concerned about this woman? He is so concerned about triple talaq and Muslim woman. Here a woman who has been systematically raped and the prime minister should also know that one of his MLA's is in jail in Uttar Pradesh because he raped a girl. So the Prime Minister is very arrogant. He does not want to see his own mistakes. And that will be his downfall. Mr. One small point here. Sir, the girl has self-inflamated after visiting the police station. Yes, she has given a statement that she has made a lot of rounds to all the police stations. She has given a lot of complaints. And she took this extreme unfortunate step because the Uttar Pradesh police, headed by Mr. Yogi Adetanar, did not come to her rescue. And that is why, unfortunately, she took this extreme step, which clearly shows that this slogan of Beti Bachal, you remember during the time of election, this Yogi used to say that we will have this anti-Romeo Scots. Where has all gone? Sir, TLS has been maintaining that it wants a non-Congress, non-BJP front. But do you think to beat the BJP, finally the Congress front, they will also have to align with the Congress federal front that is being planned? Well, you see, I do not want to say anything but certain channels and their anchors have already decided that Narendar Modi is going to become the Prime Minister. And they have also decided that they have given him the oath also. So there is no need. So, you know, I would request those anchors, those TV channels, to fleece on 23rd. We will definitely want to see your faces when the results are going to come out. As of now, it is, you know, I cannot criticise Modi because if I criticise Mr. Narendar Modi, who is now, you know, he should remove his Chokidar and call himself Air Vice Marshal because he has now decided when to bomb, not to bomb, how clouds are, how rain is. And, you know, I really have, my sympathies are with all the Air Force technical staff and their pilots that they have to stand up to this beautiful expertise of the Prime Minister who, I mean, these are the technical people who have spent hours and hours and years, but you have a Prime Minister who tells them, badal hain, chalee jaije, kya baat hain. So, you said BJP is going to lose and they are not going to come. What would be the number you are expecting that BJP is going to lose? It is the basis of the BJP and Prime Minister and the BJP leaders. And the results are not going to come on the expected lines. They had wrongly assumed that the losses in UP would be compensated in Bengal and Odisha, which is not going to happen. Everywhere in India, there will be lose. Sir, we are a joint strongest firm. Sir, with respect, post-unus and évur. And thesenis, that whenever theers will be a female, they will be a child or a baby. Now when they will be the number, they will be the number of married people. When they will be the number of married people, they will be the number of married patients. Each year will be the number of married married people. Until now, this year when they are married people, they will be the number of married. Don't forget your friends. If you like this video. If you like this video, please share your friends. और अगर आपके मन में की question है तो आप नीचे comment करके